Hello everyone, I am back with another video. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो कार्बोकैटायंस होते हैं उनकी स्टेबिलिटी आप कैसे असाइन कर सकते हो, कैसे पता लगा सकते हो कि आपको बहुत सारे कार्बोकैटायंस दे रखे हो तो उसमें कौन ज़्यादा स्टेबल है, कौन कम स्टेबल है। ठीक है, तो ये पूरी वीडियो उसी रेफरेंस में होने वाली है। अच्छा, कार्बोकैटायन समझने से पहले, मतलब स्टेबिलिटी समझने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो कार्बोकैटायन है वो आखिर में कौन सी स्पीसी है। तो कार्बो का मतलब हो गया कार्बन, कैटायन का मतलब हो गया ऐसी स्पीसी जिस पर पॉजिटिव चार्ज हो। ठीक है, तो अगर कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट होगा तो ऐसे कार्बन को हम क्या कहेंगे, कार्बोकैटायन कहेंगे। ठीक है, मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आपको, मतलब कई रूल्स होते हैं इसके स्टेबिलिटी असाइन करने के, तो मैंने उसके लिए सेपरेटली कई सारे क्वेश्चंस ले रखे हैं जिससे आपको एक एक करके वो रूल समझ आता जाएगा कि कौन सा कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल है, कौन सा कम है और उसका रीज़न क्या है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपको वही बताना है कि कौन ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो अब देखो, पहला स्ट्रक्चर, दूसरे स्ट्रक्चर और तीसरे स्ट्रक्चर में हमें केवल क्या फ़र्क दिख रहा है कि जो कार्बोकैटायन है उसके तीन तरफ यहाँ पर है सी एच थ्री ग्रुप, मतलब मिथाइल ग्रुप है ना। यहाँ पर जो कार्बोकैटायन है उस पर केवल एक मिथाइल ग्रुप है और दो तरफ है उसके हाइड्रोजन। देन हमारा जो थर्ड कार्बोकैटायन है उसमें दो मिथाइल ग्रुप हैं और एक है उस पर हाइड्रोजन। अच्छा, यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो फर्स्ट वाला कंपाउंड है ये क्या है, ये है हमारा थ्री डिग्री। थ्री डिग्री क्यों है? क्योंकि ये जो कार्बोकैटायन है उसके चारों तरफ, मतलब उसके साथ बॉन्ड बनाए हुए हमारे तीन एल्काइल ग्रुप हैं, एक, दो और तीन। ठीक है, ऐसे ही सेकंड वाला कौन सा है, इस कार्बोकैटायन पर केवल एक एल्काइल ग्रुप लगा हुआ है तो ये हो गया हमारा वन डिग्री। इस कार्बोकैटायन पर हमारे दो एल्काइल ग्रुप हैं तो ये हो गया हमारा टू डिग्री। ठीक है, सबसे कॉमन क्वेश्चन कार्बोकैटायन से यही आता है कि वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री में कौन ज़्यादा स्टेबल होता है। तो इसको हम एक्सप्लेन कैसे करते हैं, ये जो हमारा मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप क्या करता है, methyl group plus I effect show करता है। ठीक है, कोई भी एल्काइल ग्रुप जो होता है वो प्लस आई इफेक्ट शो करता है और प्लस आई इफेक्ट शो करने का मतलब है कि ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं, मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे सकते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ जो हमारे पास कार्बोकैटायन है, कार्बोकैटायन का मतलब हो गया पॉजिटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन की कमी, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी। ठीक है, तो जो कार्बोकैटायन होते हैं वो कैसी स्पीसी है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसी है। तो भाई इसे तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चाहिए, है ना? और सी एच थ्री क्या काम कर रहा है? इलेक्ट्रॉन देने का काम कर रहा है। तो जितने ज़्यादा सी एच थ्री होंगे उतनी ज़्यादा इसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी। किस तरीके से? जैसे मान लो हमारे पास ये वाला हमने कार्बोकेटाइन लिया, तो ये सी एच थ्री इस तरीके से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बोकेटाइन को देगा, ये भी इससे देगा और ये भी इससे देगा, है ना। अब अगर मैं सेकेंड स्ट्रक्चर बनाऊं तो केवल और केवल ये एक सी एच थ्री इसे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे पा रहा है, और अगर मैं थर्ड स्ट्रक्चर बनाऊं तो इसमें दो सी एच थ्री इसको इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे पा रहे हैं, है ना। तो भाई जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस कार्बोकेटाइन को मिलेगी उतनी ज़्यादा इसकी स्टेबिलिटी होगी, क्योंकि ये तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसे तो इलेक्ट्रॉन चाहिए ही चाहिए। तो जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हुए होंगे, जितने ज़्यादा सी एच थ्री लगे हुए हैं, उतनी ही ज़्यादा इसमें स्टेबिलिटी होगी। तो इसी बेसिस पर थर्ड डिग्री जो होता है कार्बोकेटाइन वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, देन सेकेंड डिग्री होता है और सबसे कम होता है हमारा वन डिग्री, ठीक है, on the basis of plus I effect या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें नेक्स्ट रूल सीखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में दो कंपाउंड्स दिए हुए हैं। अब देखो यहाँ पर सिंपल सी दो डिफरेंस हैं। एक तो डिफरेंस ये है कि इसमें डबल बॉन्ड है, इसमें डबल बॉन्ड नहीं है, है ना। सिमिलरिटी क्या है, ये भी तीन कार्बन का है और ये भी तीन कार्बन का है। अब यहाँ फ़र्क क्या है कि ये जो असल में कार्बोकेटायन है इसका एक स्पेशल नाम है जिसे हम कहते हैं एलाइल, ठीक है। ये जो पोजीशन है इसकी एक स्पेशल नेमिंग है जिसे हम कहते हैं एलाइल पोजीशन। और ये क्या है, ये नॉर्मल क्या है, नॉर्मल कार्बोकेटाइन है। कौन सा, प्रोपाइल कार्बोकेटाइन। अब देखो फ़र्क क्या है, मतलब हमने इसको एलाइल क्यों कहा, पहले तो ये सीखो। एलाइल हमने इसे इसलिए कहा कि मान लो हम इसको प्रायोरिटी दे रहे हैं, कार्बोकेटाइन को ही तो हम यहाँ पर प्रायोरिटी दे रहे हैं, इसी की तो सारी बातें हो रही हैं। तो कार्बोकेटाइन एक ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो आगे डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अगर मैं किसी फंक्शनल ग्रुप की बात करूंगी तब भी मैं ये कहूंगी कि फंक्शनल ग्रुप एस एक ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ हो जो आगे जाके डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो वो पोजीशन कौन सी हो गई, एलाइल पोजीशन होगी। तो हमेशा याद रखना जो एलाइल ग्रुप होते हैं, जो एलाइल पोजीशन वाले कार्बोकेटाइन होंगे उनकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी सिंपल वालों से। क्यों ज़्यादा होगी, रीज़न क्या है, रीज़न है इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। रीज़न है इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये जो हमारे पास एलाइल कार्बोकेटाइन है इसमें रेजोनेंस पॉसिबल है। किस तरीके से पॉसिबल है, देखो ये स्ट्रक्चर मैं बना देती हूँ, सी एच और सी एच टू पॉजिटिव। इसमें रेजोनेंस कैसे होगा, ये डबल बॉन्ड इधर आएगा और स्ट्रक्चर क्या रह गया? C H two single bond C H double bond C H two अब इस कार्बन के तो इस पे डबल बॉन्ड आ गया तो इसके तो चार बॉन्ड पूरे हो गए, लेकिन इस कार्बन का एक बॉन्ड कम रह गया तो इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो इसमें तो रेजोनेंस पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि रेजोनेंस के लिए कॉन्जुगेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए जो एलाइल वाले कार्बोकेटाइन होंगे वो ज़्यादा होंगे stable as compare to normal carbocation, ठीक है। ये हमने सीखा दूसरा रूल। Then third rule देखते हैं। थर्ड रूल में भी हमें दो स्ट्रक्चर दिए हुए हैं। अब यहाँ पर हमें ये सीखना है, जैसे यहाँ पर ये फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर एलाइल था, इसी तरीके से यहाँ पर फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर क्या है, विनाइल, और ये हमारा नॉर्मल इथाइल कार्बोकेटाइन है। तो अब ये विनाइल पोजीशन क्या होती है कि जिसको भी हम प्रायोरिटी दे रहे हैं वो ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो डायरेक्टली डबल बॉन्ड से जुड़ा है, ठीक है। अब हम कार्बोकेटाइन को प्रायोरिटी दे रहे हैं, उसी की बात चल रही है, तो कार्बोकेटाइन ऐसा मतलब कार्बोकेटाइन से डायरेक्ट जो बॉन्डिंग है वो कैसी है, डबल बॉन्डिंग है। लेकिन यहाँ पे कार्बोकेटाइन से जो कार्बन जुड़ा हुआ था उसकी बॉन्डिंग डबल बॉन्डिंग थी, ठीक है। तो ये पोजीशन विनाइल हो गई और ये नॉर्मल मतलब नॉर्मल इथाइल कार्बोकेटाइन हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, विनाइल वाला कार्बोकेटाइन कम स्टेबल होता है एज कंपेयर टू नॉर्मल वाला या मतलब वन डिग्री वाला कार्बोकेटाइन। क्यों? इसका रीज़न सिंपल सा है कि यहाँ पर जो कार्बोकेटाइन है वो कौन सी हाइब्रिडाइजेशन में है, एसपी हाइब्रिडाइजेशन में है, ठीक है। एसपी हमने कैसे गिना, एक सिग्मा बॉन्ड और एक हाइड्रोजन का बॉन्ड, तो एक one plus one equals to और टू के लिए हाइब्रिडाइजेशन हो गई एसपी, ठीक है। ये एसपी पे जुड़ा हुआ है और यहाँ पर जो कार्बोकेटायन है वो sp2 से जुड़ा हुआ है। अब sp hybridisation और sp2 hybridisation में जो एस कैरेक्टर है वो किस में ज़्यादा है, इसमें ज़्यादा है, क्योंकि इसमें कितना हो गया 50 इसका, 50 इसका, और इसमें कितना हो गया 33.3 इसका और 66.66 इसका, ठीक है। तो इसमें एस कैरेक्टर ज़्यादा है। अब इसमें एस कैरेक्टर ज़्यादा है तो ये कैसा हो गया, इसमें जो स्टेबिलिटी होगी वो कम हो जाएगी क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसमें ये ज़्यादा स्टेबल हो गया और ये कम स्टेबल हो गया। देखो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने से क्या हुआ कि भाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर पॉजिटिव चार्ज रहेगा तो वो स्टेबल थोड़ी ना हो पाएगा, ठीक है, इसलिए इसलिए इसकी स्टेबिलिटी कम है, इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है। Then अगला देखते हैं। Then हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें फर्स्ट और सेकंड स्ट्रक्चर में देखो सेकंड स्ट्रक्चर अभी हमने पीछे ही पढ़ा। सेकंड स्ट्रक्चर कैसा है, एलाइलिक कार्बोकेटाइन है, है ना। कार्बोकेटाइन एक ऐसे कार्बन से जुड़ा है जो आगे डबल बॉन्ड से जुड़ा है। और ये क्या है, इसका भी स्पेशल नाम होता है, इसको हम कहते हैं बेंजाइलिक। क्या कहते हैं, बेंजाइलिक। तो ये कैसा carbocation है? बेंजाइलिक carbocation है। अब इन दोनों स्ट्रक्चर में से कौन ज़्यादा स्टेबल है? देखो आंसर तो क्लियर है कि बेंजाइलिक ज़्यादा स्टेबल होगा। क्यों होगा? सिंपल सा रीज़न है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। देखो फिनाइल रिंग हम सब जानते हैं, जो फिनाइल रिंग होती है उसमें क्या होता है, रेजोनेंस बहुत आराम से हो सकता है और बहुत सारे हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। तो ये जो हमारा बेंजाइलिक carbocation है, इसमें जो पॉजिटिव चार्ज है वो आराम से पूरी रिंग पर डीलोकलाइज हो जाएगा और जिसकी वजह से इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, कई सारे, लगभग पाँच स्ट्रक्चर बन जाते हैं। और इस एलाइलिक वाले में हमने पीछे देखा केवल दो स्ट्रक्चर्स बन रहे थे। जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे, more the resonating structures more the stability, ठीक है, जिसके जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उसकी उतनी ही ज़्यादा स्टेबिलिटी। तो इसमें बेंजाइलिक में ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है तो इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है as compare to allylic. Then next question देखते हैं। देखो एक एक क्वेश्चन से एक एक पॉइंट क्लियर करती जा रही हूँ, क्योंकि सब मैं अगर एक साथ सारे लिख देती और फिर आपको समझाने की कोशिश करती तो ना आपको समझ में आता और मतलब आपको समझ में आ ही नहीं पाता, ठीक है। इसलिए एक एक पॉइंट करके नोट डाउन कर लेना, कॉपी पेन लेकर साथ में तब वीडियो देखना। Then हमारे पास फिर से चार इन्होंने स्ट्रक्चर दिए हैं। अब इसमें हमें क्या करना है, पहला स्ट्रक्चर दिया है, पहचानना है, ठीक है। अब ये हम पीछे अभी जितने हमने कॉन्सेप्ट पढ़े उसके बेसिस पर है। अब ये हमने क्या देखा, ये है हमारा एलाइलिक, then ये हमारा मिथाइल carbocation है, then ये हमारा इथाइल carbocation है और ये है हमारा आइसोप्रोपाइल carbocation, ठीक है। और कुछ दिख रहा है, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये क्या है, ये टू डिग्री है। मतलब ये जो आइसोप्रोपाइल है, जो फोर्थ है, वो थर्ड और सेकंड से तो ज़्यादा होने वाला है, ठीक है। लेकिन ये जो एलाइलिक है ये सबसे ज़्यादा होने वाला है इन चारों में। क्यों? क्योंकि इसमें रेजोनेंस पॉसिबल है, बाकी किसी में रेजोनेंस पॉसिबल ही नहीं है। तो ये जो एलाइलिक है ये तो हो गया सबसे ज़्यादा। उसके बाद मैंने क्या बोला, इन दोनों से ज़्यादा फोर्थ वाला होने वाला है, तो आ गया हमारा फोर्थ। अब देखो ये भी प्राइमरी, ये भी प्राइमरी, लेकिन ये मिथाइल है और ये इथाइल है। इसमें क्या देखेंगे कि इस वाले carbocation के साथ क्या जुड़ा है, सी एच थ्री जुड़ा है। सी एच थ्री क्या करेगा, प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, मतलब ये carbocation क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, है ना। तो इसलिए ये आ गया थर्ड एंड लास्ट में आ गया हमारा सेकेंड। ये हो गया इसका ऑर्डर सिंपल सा। Then next देखते हैं। हाँ, अब इसमें आपको मिलेंगी दो चीज़ें सीखने को। अभी पीछे तो हमने केवल इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप के बारे में सीखा, इसमें मैं आपको बताऊंगी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के बारे में भी।
जो हमारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग, डोनेट का मतलब क्या हो गया, दान करना, देना। विड्रॉ का क्या मतलब हो गया, जैसे बैंक में जाते हैं कैश विड्रॉ कराने, तो उसका मतलब क्या होता है, कैश हम निकालते हैं, है ना। तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचते हैं अपनी तरफ, छीनते हैं, ठीक है, गुंडे हैं ये। <laughs> तो electron density, electron donating group जो होते हैं वो प्लस आई इफेक्ट शो करते हैं, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो होते हैं वो माइनस आई इफेक्ट शो करते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारा मिथाइल ग्रुप है ये क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट शो करता है, मतलब ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। लेकिन ये जो हमारा NO2 है ये क्या होता है, ये हमारा माइनस आई इफेक्ट शो करेगा, मतलब ये है हमारा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। अब आपको यहाँ पर ये पॉइंट नोट करना है कि जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं वो कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी को, कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। जो कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी है उसको इंक्रीज करेंगे कौन, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। और इसका अपोजिट क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या करेंगे, स्टेबिलिटी को घटाएँगे, ठीक है, कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी को घटाएँगे। क्यों, देखो सिंपल सा कहानी की तरह समझ लेते हैं। अगर हमारे पास कार्बोकेटायन है, मतलब कार्बन पर ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन की कमी है, ये चाहेगा मुझे इलेक्ट्रॉन मिले, तो जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो इसे इलेक्ट्रॉन देंगे, तो भाई ये क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। अब अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा देंगे तो कार्बोकेटायन पे तो ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप तो और इससे इलेक्ट्रॉन खींच रहा है देने की जगह, तो ये क्या हो जाएगा, अनस्टेबल हो जाएगा बेचारा, है ना। तो कहीं भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हो तो स्टेबिलिटी कम हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हो तो स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो इसका अगर मैं ऑर्डर कहूँ तो फर्स्ट ज़्यादा स्टेबल है एज़ कंपेयर टू सेकेंड, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो ये आया हमारे पास मिक्स्ड क्वेश्चन, जो भी पीछे पड़ा है उसी का मिक्सचर है ये। पहला कंपाउंड देखो, जो भी कंपाउंड दिए हो उस पर बस पहले ये लिख लेना कि भाई इसकी क्या-क्या खासियत है, इसमें क्या-क्या पॉसिबल है, ठीक है। तो जो फर्स्ट वाला कंपाउंड है हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, क्या है ये, एलाइलिक कंपाउंड है। सेकंड वाला कंपाउंड कौन सा है, बेंजाइलिक कंपाउंड है। मैं इसे बेंजाइलिक क्यों कह रही हूँ, पीएच मतलब क्या हो गया, रिंग, ठीक है, फिनाइल की रिंग, और इस पर लगा हुआ है ये सी एच टू पॉजिटिव, तो कौन सा हो गया ये, बेंजाइलिक हो गया। और ये सिंपल सा हमारा बेचारा सीधा साधा इथाइल कार्बोकेटाइन हो गया। अब हमने पढ़ लिया, पीछे पढ़ा बेंजाइलिक ज़्यादा होता है एलाइलिक से, तो मतलब ये तो सेकंड ज़्यादा हो गया फर्स्ट से। अब क्या फर्स्ट ज़्यादा होता है इथाइल से? हाँ, ये भी हमने पीछे पढ़ा, फर्स्ट ज़्यादा होता है नॉर्मल वन डिग्री कार्बोकेटाइन से। क्यों? क्यों का रीज़न सिंपल सा है, बेंजाइलिक में रेजोनेंस हो सकता है, एलाइलिक में रेजोनेंस हो सकता है, इसमें कोई रेजोनेंस नहीं हो सकता। तो ये तो सबसे पीछे रहेगा। बेंजाइलिक में ज़्यादा रेजोनेंस है, एलाइलिक में कम है, तो बेंजाइलिक सबसे आगे, फिर एलाइलिक और फिर लास्ट में इथाइल कार्बोकेटाइन। Then next देखते हैं। नेक्स्ट भी पीछे हमने जो कुछ पढ़ा उसी से उसी से रिलेटेड है। अब देखो नेक्स्ट में क्या है, ये दिया है हमें इथाइल कार्बोकेटाइन, है ना, नॉर्मल इथाइल कार्बोकेटाइन। इसमें देखो कार्बोकेटाइन के साथ जुड़ा हुआ है O C H two C H three, ये कार्बोकेटाइन के साथ जुड़ा है केवल सी एच थ्री, ये कार्बोकेटाइन के साथ जुड़ा है एन ओ टू और ये कार्बोकेटाइन के साथ जुड़ा है बेंजीन फिनाइल रिंग, ठीक है। अब देखो इसमें आप कॉन्सेप्ट कौन सा लगाओगे, ये आपको क्या दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ये आपको क्या दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, और सी एच थ्री क्या दिख रहा है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, और फिनाइल क्या दिख रहा है, फिनाइल में क्या हो सकता है, रेजोनेंस पॉसिबल है, है ना। तो भाई हमें पता है ये क्या है, बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन भी है, ठीक है। तो ये जो बेंजाइलिक है ये नॉर्मल वन डिग्री से ज़्यादा होगा, है ना, इसकी जो स्टेबिलिटी होगी बेंजाइलिक की ये नॉर्मल से तो ज़्यादा होगी। ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ये क्या करेगा, ये तो स्टेबिलिटी बढ़ाएगा। उसके बाद ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, मतलब भाई ये तो स्टेबिलिटी घटाएगा। तो सिंपल सा क्या करेंगे, जो स्टेबिलिटी बढ़ा रहा है जिस पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है वो तो हमने लगाया सबसे आगे, ठीक है। और सबसे लास्ट में क्या लगाया, जो स्टेबिलिटी घटा रहा है यानी कि हमारा थर्ड वाला इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। अब बीच में फर्स्ट में और फोर्थ में कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा, बेंजाइलिक ज़्यादा स्टेबल होगा। क्यों? क्योंकि डोनेटिंग के साथ साथ इसमें जो पॉजिटिव चार्ज है वो रेजोनेंस के ज़रिए इसमें डीलोकलाइज हो जाएगा, है ना, और इसमें रेजोनेंस हो सकता है तो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बनेंगे, और जिसके जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे वो उतना ज़्यादा स्टेबल होगा। तो यहाँ पर पहले आएगा फोर्थ और then बीच में आएगा हमारा फर्स्ट, ठीक है। इस तरीके से इसका ऑर्डर होने वाला है। Then next question देखते हैं। अब देखो इन तरीके इन तरह के क्वेश्चंस को आपको कैसे सॉल्व करना होता है, आप इस पर ऊपर वाले हिस्से पर ध्यान ही मत दो, चारों में सेम है, ये क्या है, चारों में सेम है, benzene, phenyl ring, phenyl ring, phenyl ring, phenyl ring, carbocation, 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 carbocation. आप ये नीचे जो एक्स्ट्रा सब्सटीट्यूएंट्स लगे हैं उन पर ध्यान दो। यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब यहाँ पर क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। NO2, NO2 क्या है, withdrawing, C H three, C H three क्या है, डोनेटिंग, क्लोरीन, क्लोरीन क्या है, विड्रॉइंग, और यहाँ हाइड्रोजन, ये तो भाई नॉर्मल है, कोई सब्सटीट्यूएंट नहीं है, ठीक है। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन दें कि उसमें एक ग्रुप तो ऐसा हो कि उस पर कोई एक्स्ट्रा सब्सटीट्यूएंट नहीं लगा है, तो वो हमेशा बीच में ही आएगा, ना वो मिनिमम में आएगा ना वो मैक्सिमम में आएगा, ठीक है, ये बात याद रखना।
तो अब जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है तो मतलब ये डिक्रीज करेंगे स्टेबिलिटी, ये इंक्रीज करेंगे, ये डिक्रीज करेंगे और ये भाई बीच में रहेगा। जो डिक्रीज करेंगे वो सबसे बाद में आएँगे और जो इंक्रीज करेंगे वो पहले आएँगे। तो सबसे पहले तो हमारा हो गया ईडीजी, ठीक है। बीच में हमारा बेचारा आ गया फोर्थ, क्योंकि इस पर ना तो डोनेटिंग वाला ग्रुप है ना इस पर विड्रॉइंग वाला ग्रुप है, ये नॉर्मल सा हमारा बेंजाइलिक कंपाउंड है, ठीक है। उसके बाद ये जो विड्रॉइंग वाले ग्रुप हैं जो स्टेबिलिटी घटाते हैं, इसमें से NO2 और Cl में से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है? NO2, ठीक है। ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है? NO2। तो NO2 ज़्यादा स्टेबिलिटी घटा देगा, है ना, और ज़्यादा स्टेबिलिटी घटा देगा तो ये क्या सबसे लास्ट में आएगा, फर्स्ट। उसके बाद बीच में कौन सा रह गया? क्लोरीन, यानी कि थर्ड, ठीक है। ये हो गया हमारा इसका ऑर्डर। Then next question देखते हैं। अगेन ये इसी पर बेस्ड है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग या फिर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पर। अब इसमें ऊपर वाली चीज़ भूल जाओ, <laughs> मतलब भूलने का मतलब सिंपल सा है, उस पर ध्यान मत दो, ध्यान दो कि जो सब्सटीट्यूएंट्स लगे हैं। ओ एच, ओ एच क्या होता है? ओ एच होता है ई डी जी, क्यों? क्योंकि इस पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है, ये रिंग को दे सकता है। एन ओ टू क्या है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ये तो बेचारा बीच में ही आएगा, ना मैक्सिमम ना मिनिमम। और ये क्या है? ये भी है हमारा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। क्यों है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप? क्योंकि ये जो नाइट्रोजन पर हमारे लोन पेयर हैं, ये ऊपर ये डोनेट कर सकता है, ठीक है। अब ये तो सबसे लास्ट में आएगा, ये तो क्या है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, सबसे लास्ट में इसको पहले ही फेंक देते हैं। <laughs> उसके बाद ओ एच और N H C O C S three में से ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, है ना, और ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे पाएगा, और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे पा रहा है इसका मतलब क्या हो गया, ये ज़्यादा स्टेबिलिटी बढ़ा पाएगा कार्बोकेटाइन की। तो सबसे पहले आ गया हमारा फर्स्ट, देन हमारा आ गया ये वाला इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, और बीच में हमारा आ गया ये थर्ड, जिस पर कोई ग्रुप नहीं है, मतलब हमारा बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन, ठीक है। देन अगला क्वेश्चन देखते हैं। देन हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि जो कार्बोकेटायन है वो डायरेक्टली एन से जुड़ा है और जो कार्बोकेटायन है वो डायरेक्टली ओ से जुड़ा है, ठीक है। अब इनमें से कौन ज़्यादा आसानी से इस कार्बोकेटायन को इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे सकता है? देखो जो नाइट्रोजन है और जो ऑक्सीजन है उसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा होती है? ऑक्सीजन की ज़्यादा होती है। तो जो ऑक्सीजन होगा वो आसानी से अपने लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को संभाल सकता है, तो वो क्यों चाहेगा कि भाई दे वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, है ना। हम केवल कंपैरिजन की बात कर रहे हैं नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में, तो जो नाइट्रोजन होगा वो इजीली अपने इलेक्ट्रॉन दे पाएगा, है ना। और ये जो दो मिथाइल ग्रुप लग रहे हैं, ये और हेल्प करेंगे इसे, मतलब इसको नाइट्रोजन को ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और ज़्यादा देंगे तो ये इजीली इस अपने जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसको carbocation तक पहुंचा पाएगा। तो इसमें क्या ऑर्डर हो जाएगा कि फर्स्ट ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा एज कंपेयर टू सेकेंड। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ carbocation को इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिल पा रही है, यहाँ carbocation को कंपेरेटिवली कम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिल पा रही है, ठीक है। तो ये फर्स्ट ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा, सेकेंड कम स्टेबल हो जाएगा। अब जो अगला क्वेश्चन है उसमें देखो फर्स्ट स्ट्रक्चर में और सेकंड स्ट्रक्चर में आपको कंपैरिजन किस बेसिस पर करना है, कॉन्जुगेशन के बेसिस पर आपको करना है कंपैरिजन। कॉन्जुगेशन होगा तो उसमें रेजोनेंस पॉसिबल हो पाएगा और कॉन्जुगेशन नहीं होगा तो रेजोनेंस पॉसिबल नहीं हो सकता। कॉन्जुगेशन का सिंपल सा मतलब है single bond double bond single bond double bond, या फिर single bond double bond single bond कोई भी पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज, या फिर single bond double bond single bond lone pair electrons, ठीक है। ये होता है कॉन्जुगेशन। अब देखो यहाँ पर क्या हुआ, चार्ज सिंगल बॉन्ड फिर से सिंगल बॉन्ड और फिर double bond, charge single bond single bond double bond. भाई ऐसा तो कुछ भी नहीं है कंजुगेशन में, तो इसमें तो कॉन्जुगेशन ही नहीं है, तो इसमें तो रेजोनेंस भी पॉसिबल नहीं है, है ना। अब दूसरे स्ट्रक्चर में देखते हैं, इसमें क्या है, positive charge single bond double bond, ठीक है, मतलब एक लेयर तो आ रही है कॉन्जुगेशन की, double bond single bond positive charge, ठीक है। तो इसमें कुछ ना कुछ कॉन्जुगेशन तो है, और इसमें अगर कॉन्जुगेशन है तो इसमें रेजोनेंस होने के चांसेस भी बनते हैं। तो भाई जिसमें कॉन्जुगेशन है उसमें रेजोनेंस के चांसेस हो गए, और उसमें रेजोनेंस के चांसेस हैं तो भाई वो carbocation क्या हो गया, ज़्यादा स्टेबल हो गया। तो सेकंड ज़्यादा स्टेबल हो गया फर्स्ट से, ठीक है। Then next question, अब इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि चारों में से कौन सबसे ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड है। ऊपर वाले के ही बेसिस पर है ये, इसमें भी हम क्या देखेंगे, कॉन्जुगेशन देखेंगे। देखो फर्स्ट स्ट्रक्चर में क्या दिख रहा है, plus charge, sigma bond, double bond, sigma bond, लेकिन फिर से सिग्मा बॉन्ड आ गया, ठीक है। केवल इतने हिस्से में हमें दिख पा रहा है कॉन्जुगेशन। कैसे, positive charge, single bond, double bond, single bond, फिर से क्या आ गया, सिंगल बॉन्ड, रिपीट तो होना ही नहीं है, अल्टरनेट होने चाहिए, single bond double bond single bond double bond. तो इसमें रिंग में तो कॉन्जुगेशन पहुंच ही नहीं रहा है, तो इसमें रेजोनेंस तो है हो ही नहीं सकता, ठीक है। सेकंड वाले स्ट्रक्चर में देखते हैं, सेकंड वाले स्ट्रक्चर में positive charge, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond. भाई इतना सारा कॉन्जुगेशन इसमें पॉसिबल है, तो इसमें पूरी रिंग में भी रेजोनेंस पॉसिबल है। थर्ड वाले में देखते हैं, positive charge, single bond, double bond, single bond, And double bond single bond फिर से सिंगल बॉन्ड मतलब केवल यहीं तक इसमें पॉसिबल है, ठीक है? और इसी तरीके से इसमें भी क्या होगा? केवल यहीं तक पॉसिबल होगा positive charge single bond double bond single bond double bond single bond और फिर से क्या आ रहा है? सिंगल बॉन्ड तो इस वाले तक पॉसिबल है, ठीक है? अब इसमें अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा हो तो आप ना कार्बन के नंबर काउंट कर लो, ठीक है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। कितने तक हो पा रहा है? सात या आठ, जो भी आप, आप काउंट करना चाहो, ठीक है? आठ तक हो पा रहा है। इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, बहुत से बहुत छः तक हो सकता है। इसमें भी एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, केवल बहुत से बहुत छः तक हो सकता है। तो सबसे ज़्यादा किसमें है? इसमें। तो सबसे ज़्यादा कौन स्टेबल हो गया? सेकंड। किस बेसिस पर, क्या रीज़न हमने इसका समझा? कॉन्जुगेशन। और कॉन्जुगेशन का रीज़न मतलब कॉन्जुगेशन समझने से हम क्या समझ गए कि रेजोनेंस पॉसिबल होगा जहाँ पर कॉन्जुगेशन पॉसिबल होगा, ठीक है। देन अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो ये है one of the important question. एक तो वो प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी वाला बहुत इंपॉर्टेंट था, वैसे सारे ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन तो आपसे भाई कहीं से भी पूछ लेगा एग्जामिनर जो भी होगा। तो देखो इसमें फर्स्ट सेकंड और थर्ड में क्या डिफरेंस दिख रहा है हमें कि इसमें carbocation के तीनों तरफ पी एच पी एच मतलब फिनाइल ग्रुप है, इसमें दो फिनाइल ग्रुप है, एक मिथाइल ग्रुप है, इसमें एक फिनाइल और दो मिथाइल ग्रुप है, ठीक है। अब फिनाइल ग्रुप के होने का मतलब है कि ये पॉजिटिव चार्ज क्या कर सकता है, इधर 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 रेजोनेंस कर सकता है, है ना, डीलोकलाइज हो सकता है फिनाइल रिंग में। तो जिसमें ज़्यादा डीलोकलाइज हो पाएगा वो आराम से स्टेबल तरीके से रह सकता है, ठीक है। अब जितनी ज़्यादा फिनाइल रिंग उतने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो सकते हैं, और जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगे उतनी ज़्यादा उसकी स्टेबिलिटी होगी। तो इसमें कितने फिनाइल ग्रुप हैं? थ्री फिनाइल ग्रुप हैं। इसमें कितने फिनाइल ग्रुप हैं? दो फिनाइल ग्रुप हैं। इसमें कितने फिनाइल ग्रुप हैं? केवल एक फिनाइल ग्रुप है। तो जो स्टेबिलिटी होगी वो कैसे होगी? फर्स्ट की सबसे ज़्यादा, देन सेकंड की, और देन सबसे एंड में हमारा क्या आएगा? थर्ड आएगा। अब अगर मान लो वो क्या देते थे, एक और फोर्थ आपको स्ट्रक्चर दे देते, carbocation, एक फिनाइल ग्रुप, एक सी एच थ्री ग्रुप और एक हाइड्रोजन ग्रुप, ठीक है, ऐसे दे देते तो क्या होता, फोर्थ थर्ड के भी बाद में आता, फोर्थ थर्ड के भी बाद में आता। क्यों? यहाँ पे कम से कम दो मिथाइल ग्रुप तो थे जो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे सकते थे, यहाँ पर तो केवल एक ही मिथाइल ग्रुप रह गया, हाइड्रोजन तो कुछ करेगा नहीं, तो इसलिए ये और भी कम स्टेबल हो जाएगा, ये ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, मतलब कंपटीशन में पूछा जाता है ये। ट्रोपाइलियम आयन क्या होता है? ट्रोपाइलियम आयन का ही अदर नेम है साइक्लोहेप्टा ट्राइइनाइल कैटाइन। ट्राइइनाइल मतलब तीन इसमें ईन बॉन्ड्स हैं, डबल बॉन्ड्स हैं, साइक्लो है, सात कार्बन का ये कंपाउंड है इसलिए हेप्टा है, कैटायन है क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंट है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। इसको कॉमन नेम में मतलब इसका निक नेम है ट्रोपाइलियम आयन। और दूसरा कंपाउंड है ये, मतलब ये कैसा है, थ्री डिग्री है वैसे भी, तो इसमें क्या हो गया, तीन फिनाइल ग्रुप दिए हैं। अच्छा एक चीज़ और समझ सकते हो आप, इसमें भी वैसे तो ये तीनों ही थ्री डिग्री हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, तीनों ही क्या है, थ्री डिग्री हैं। ये जो हो जाएगा ये टू डिग्री हो जाएगा क्योंकि इसमें एक हाइड्रोजन आ गया, दो ग्रुप्स आ गए, ठीक है। तो ये थ्री डिग्री है और ये है ट्रोपाइलियम आयन। अब एक बात यहाँ समझने की ये है, इसमें जो ट्रोपाइलियम आयन है सात रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं। इस वाले कंपाउंड में दस स्ट्रक्चर्स रेजोनेंस के दस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से तो जिसमें ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उसमें ज़्यादा स्टेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन असल में क्या होता है, फर्स्ट में ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है एज़ कंपेयर टू सेकंड। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखो एक तो ये एरोमेटिक कंपाउंड ऊपर से रिंग पर ही कार्बन वो जो चार्ज है वो प्रेजेंट है, ठीक है, तो ये बहुत आराम से अंदर डिलोकलाइज हो सकता है। इसमें क्या है, इसमें रिंग के बाहर है, ये रिंग है, ये रिंग है, ये रिंग है, इसके बाद ये जो मिडिल कार्बन है इस पर पॉजिटिव चार्ज है, केवल इसी वजह से ये ज़्यादा स्टेबलाइज्ड है। और ये एक्सेप्शन में भी माना जाता है, ये क्या है, एक्सेप्शन में भी माना जाता है कि एक्सेप्शनली ट्रोपाइलियम आयन की जो स्टेबिलिटी है वो सबसे ज़्यादा होती है, किसी भी टाइप के कार्बोकेटाइन से ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है, इसकी कम है। देन लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन में सिंपल सा क्या दिया हुआ है, देखो पहले असाइन कर लेते हैं, ये भी थ्री डिग्री, ये भी थ्री डिग्री, ये भी थ्री डिग्री। यहाँ पर तीन फिनाइल ग्रुप, यहाँ पर एक भी फिनाइल ग्रुप नहीं, यहाँ पर दो फिनाइल ग्रुप। फिनाइल ग्रुप होने के मतलब रेजोनेंस पॉसिबल है, तो जितने ज़्यादा फिनाइल ग्रुप उतना ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो फर्स्ट हो गया सबसे ज़्यादा, देन आ गया हमारा सेकंड, और देन लास्ट में आ गया हमारा, सॉरी थर्ड, लास्ट में आ गया हमारा सेकंड। क्यों? क्योंकि इसमें केवल मिथाइल ग्रुप है, इसमें पूरे के पूरे फिनाइल ग्रुप है। फिनाइल ग्रुप की खासियत क्या होती है, प्लस आई के साथ साथ ये प्लस आर इफेक्ट भी तो शो कर रहा है ना, है ना। प्लस आर इफेक्ट शो करने का मतलब रेजोनेंस वाला इफेक्ट भी तो शो कर रहा है, इसलिए इनमें डबल फैक्टर्स हैं डोमिनेटिंग जो हैं, इसलिए फर्स्ट सबसे ज़्यादा, फिर सेकंड, वो थर्ड और लास्ट में सेकंड। तो ये सारे क्वेश्चंस थे जिनसे आपको सारे रूल्स पता चल सकते हैं कि किस तरीके से आप कार्बोकेटाइन में स्टेबिलिटी बता सकते हो कि किसकी ज़्यादा किसकी कम। आई होप आपको वीडियो समझ आया होगा। आपको कोई भी परेशानी हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी मैंने चैनल पर अपलोड कर दी हैं, आपके लिए हेल्पफुल हैं, आप वहाँ से वीडियोस देख सकते हो या फिर आप प्ले लिस्ट से वीडियोस देख सकते हो। Thank you so much, keep studying, bye bye.